जानाबाद जिले के हुलास गंज प्रकान डिस्तित गोलत पूर गाव में बिजली की चिंगारी से 20 से 25 बिगा में लगी गेहों की फसल जलकर राख हो गई आग लगने की सुचना दमकल विभाग को दी गए जिसके बाद दमकल की गाड़ियां मौके पहुँची और आग पर काबू पाया इस घटना के बाद पिरित किसान इस सरकार से मौाबजे की मांग करते हुए कहा है कि बिजली बिभाग की लापरवाही की कारण उनकी फसल बरबाद हो गई और इस खबर पर अधिक जानका इदने के लिए हमारे साथ पंकर जो चुके हैं सवाधाता अब जहानाबाद से बरी खबर आई है पंकर जहांपर लाखों रुपे का नुकसान हुआ है किसानों को क्योंकि गेहों का फसल जलकर राख हो गया है किस तरह की लापरवाही हुई कि यह प्रशाशन की और बिजली भाग की जरूर चाहेंगे बताएं जहानाबाद के खुलासकन थामा से गोलग पुरगाओं एक है जहां बिजली की चिदिगारी से लगवर 20-25 भाग के पेत में लगे जहूंग किसान का जलकर नस्थ हो गया है ग्रामता कहना है कि बार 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 विजली भीभाग को कहा गया था कि यहां पास का पेन उचे विजली की साथ तक राती चिंगारी होता है इसके पूर भी कई घटमा हो चुगे लेकिन विजली भीभाग के लापरवाही के कारण किसान की भाई खती रही है पंकज विजली भीभाग की लापरवाही की कारण किसानों को बरा नुकसान उइंग की उचार है क्या कोई उनका प्रति निदी मंदल सरकार से अफिर विजली भीभाग के प्रशाशनी कदिकारिंसे मुलकात करेंगे और ये इस मामलिकी जानकारी देंगे oder उसे इस पर अंचला अधिकारी ने कहा है कि उची तुम सरकार को लिखा जाएगा उची माफजाओं को उनको दिलाया जाएगा जिस लापरवाई की बात कहीं जारी है वो लापरवाई आकर बार बार देखी गई है इसके पहले भी घटना है घट चुकी है तो फिर क्यों नहीं इन घटनाओं से सबक लेती है नहीं बिजली विभाग की कोई पर अधिकारी इस पर कुछ बोलने के त्यार नहीं है जिस ले बहुत बहुत शुक्रिया पंगर जापका इस खबर पर अधिक जानकाई देने के लिए तो जहरा बाब में लाखों रुपे का फसल का नुकसान हुआ है किसानों को और एक तरह से देखा जाये तो बिजली विभाग की बरी लापर वाही की कारणी ये घटना घटी है और मुआबिये की जो मांग है किसान लगतार सरकार से कर रहे है क्योंकि लाखों का नुकसान हुआ है और साल भर का जो मेहनत है वो किसानों का पानी में बह गया